हलो और वेलकम फ्रेंट टेक जड़ी है चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस ज़ल आइकन को ज़रूर दबाएं ऐसी वीडियो देखने के लिए तो आज की जो वीडियो मेंने बनाई है वो आफट मशीन के पर जो हम लोग पेपर पिरिंट करते हैं उसके पर चार्जिस क्या आता है तो इसके पर मैंने वीडियो बनाई तो वीडियो को लाज तक देखते रही है यह आपके लिए बहुत पैदे मने होने वाला है यह जो आपको सब कुछ बताऊंगा इस वीडियो के मादियों से वीडियो को लाज्ट देते रहेगा अब यह जो आप मेरे हाद में देखने हैं 1820 एक चार का साइज है और एक चार के साइज में यह डबल कलर में यह मैटर प्रिंट हुआ है और डबल मैटर भी लगा हुआ है यानि क पैकेट ही आता है उसका तो यह फोर साइज का पैकेट आता है यह फोर साइज है इसके उपर भी आप अगर आप प्रिंट करेंगे एक हजार तो उसके पर भी आप जो चार्जेस हैं अगर आप ब्लैक से प्रिंट करते हैं तो सतर रुपे लीजिए और अगर आप ब्ल्यू से प्रिंट कर रहे हैं, तो आप 70 रुपर चार्जा लिज़े. अगर ब्लू और रेट से प्रिंट कर रहे हैं, तो आप 80 रुपर चार्ज लिज़े. 1,000 रुके हैं, लिदत प्रिंट dale please क्रें devi जिर आप जो खर्चा है वो आएगा है और आप, अगर आप और मेरे हाद में यह पेपर देख रहे हैं यह पेपर जो आप मेरे हाद मे देख रहे हैं यह यह R. districts लोग जानते हैं कि यह इसके बेंट करेंगे तो भी वही चार्जह पड़ेगा जो मैंने पहले बता जा अब इसको A5 भी बहुत से लोग कहते हैं इसके लावा अब आप जो है ये हमारा जो है 18 रुपाइस एक चार का साइज है इसके उपर भी आप वही चार्जेस लेंगे जो कि मैंने भी बताया है अगर ब्लैक से प्रिंट हो रहा है तो आप 70 रुपे लिजिए और मेरी वीडियो को लाइक भी करनें क्योंकि आप लाइक करेंगे तो ही मेरा वीडियो बनाना सब पलोगा दोस्तों तो यहाँ पर आप जो ये साइज देख रहे हैं ये 18 रुपाइस एक पांच का साइज है इसके उपर भी मैंने बताया है वही चार्जेस होगा इस तरह से ये सब साइज है और ये 18 रुपाइस एक छे लंबा वाला साइज है बहुत से लोग जो होते हैं वो बिल बुक अपनी लंब कहते हैं लंबा साइज रखे तो उसके लिए भी ये साइज होता है 18 रुपाइस एक छे लंबा वाला साइज होता है यह आपका यह हो गया तो यह तो मैंने पेपर के साथ से बता दिया कि आपको कितने पैसे लेने हैं कितने क्या करना है कितना चार्जेस लेना है यह एफॉर से लेकर मैंने एक आट केपर या एक चार के उपर या एक पांच के उपर मैंने सब्सक्राइब बता दी हैं ब्लैक से आप सtator रूपर ले सकते हैं बल्याब और रेट से अगर आप प्रिंट करते हैं तो उसके आप जो हैվस्ती रूपर ले सकते हैं तो यहां पर दोस्तों मैंने आपको पेपर के बादे चारज कमितना लेना है अब दोस्तों अगर आप इससे बड़ा प्रीने करते हैं इस difference तो भी मैं बताऊंगा कि उसके आपको चार्ज कितने लेने हैं आप उसका कितना चार्ज कर सकते हैं कस्टमर से या जो आपके बद प्रिंट कराने को आए तो उसके लिए तो यह ब्लू और जो है आप रेड़ अगर प्रिंट करेंगे तो उसका मैंने रेड़ बता दी आपको 80 रुपए आप ले सकते हैं अब गाइस यह द्खी यह 18 बाइस का फुलज भी इसका अगर हाफ जो हम प्रिंट करते हैं जानी कि जो हाफ होता है अगर अगर इसका हाफ अगर आप प्रिंट करेंगे तो उसको ज़्यादर लोग A3 बोलते हैं A3 और 1820 का हाफ लगबग सेम ही होता है तो अगर इसके उपर कोई आप से प्रिंट करने आ जाए तो आप जो है यहां पर आप उससे 150 रुपए चार्ज कर सकते हैं दिने दे 2-100 से 200 रुपए भी आप चार्ज कर सकते हैं उस ऐसके चारजे से होते हैं वो अलाग चार बार में प्रिंट रूपर होते हैं तो वो भी 800 रुपर में तैयार हो जाता है अपका एक हजार क्योंकि मुझसे भी एक मेरे फ्रेंड ने कहा था कि इसके पर वीडियो बनाओ तो यह वीडियो आप लोगो कैसी लगी है जरूर मुझे कमेंट बॉक्स मताईएगा चलता हूं मैं फिर कुछ नहीं लेकर आता हूं नेक्स वीडियो में तब तक कि धन्यवाद शब्बा खेर कि बाई